नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आप सबको नव वर्ष की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएँ। नया साल आप सबके लिए परम पावन, मंगल और शुभकारी हो। आज आंग्ल कैलेंडर के हिसाब से हम लोग नए साल में प्रवेश कर चुके हैं। नया वर्ष आपके लिए कितना कुछ शुभता लेकर के आएगा, इसकी जानकारी हम दे रहे हैं इस समय पोर्ट ब्लेयर से। जी हाँ, जब आप लोग नया साल सेलिब्रेट कर रहे हैं अपने अपने घरों में, मैं अपने घर से हज़ारों किलोमीटर दूर पोर्ट ब्लेयर में अंडमान निकोबार द्वीप समूह में हूँ और आज यहाँ से पहली बार मैं आप सबके लिए ये कार्यक्रम बाहर से आउटडोर शूट कर रहा हूँ। मित्रों, नया वर्ष आप सबके लिए कितना शुभकारी होगा, कितना पहला दिन आपके लिए बेहतर होगा, इसकी पूरी जानकारी लेकर के हम उपस्थित हुए हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के पंचांग की। लेकिन एक बार फिर से आप सबको नए साल की बहुत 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 सारी शुभकामनाएँ। एक नए जोश के साथ, एक नए प्राकृतिक सौंदर्य के साथ इस कार्यक्रम को पेश करने का उद्देश्य सिर्फ आपके जीवन में सकारात्मक ऊर्जा का संचार करना है, आप सबको पूरी तरह से सकारात्मक करना है। मेरे पीछे आप देखेंगे तो जस्ट जहाँ पर पेड़ पौधे ख़त्म हो रहे हैं उसके बाद एक आसमान सा दिख रहा है, वो सागर है, समुद्र है। और चूँकि अभी वहाँ पे सनलाइट पड़ रहा है तो बहुत वाइट ब्राइट आ रहा है, तो टेक्निकल इशू के कारण हम दिखा नहीं पा रहे, बट कोशिश करेंगे कि हम कुछ आपको यहाँ से दिखा भी सकें। तो आइए जानते हैं, शुरुआत करते हैं आज का पंचांग और आज का ज्योतिष दिशा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
पंचांग की बात हम करें, आप सबको चंद्रमा, पहले ग्रहों की बात कर लेते हैं। चंद्रमा कर्क राशि में पुष्य नक्षत्र में आज है और चंद्रमा की सबसे बड़ी खासियत, आज चंद्रमा स्वग्रही है, अर्थात एक तारीख को, एक जनवरी को पुष्य नक्षत्र चंद्रमा स्वग्रही रहेगा। पौष माह कृष्ण पक्ष द्वितीया तिथि है आज, चंद्रमा कर्क में और नक्षत्र पुष्य रहेगा, योग रहेगा वैधृति। तदनुसार दिनांक एक जनवरी 2021 दिन शुक्रवार, शुक्रवार को राहु काल का समय सुबह साढ़े दस से बारह बजे तक ये राहु काल है। गुलिक काल का समय नोट कर लीजिएगा, प्रातःकाल साढ़े सात से नौ बजे तक। राहु काल और गुलिक काल के बाद अब जानकारी आपके सबके आज के पूरे दिन के हाल की, अर्थात आज की भविष्यवाणी। सबसे पहले आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। मेष वालों के लिए दिन थोड़ा सा आज चिंता का कारक रहेगा, भाग दौड़ ज़्यादा रहेगा, पढ़ाई में मन कम लगेगा, व्यापार बेहतरीन चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन प्राइवेट सेक्टर वालों को आज उठापटक का सामना करना पड़ेगा। सरकारी क्षेत्र में सब कुछ बहुत विलक्षण रहेगा, गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन आपके लिए आज बहुत अनुकूलता लाएगा, कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है, शुभता आज बनी रहेगी।
लव लाइफ में कुछ समस्याएँ आ सकती हैं। लव लाइफ की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन और पेट की दिक्कत रहेगी। मेष वालों को आज एक जनवरी 2021 को दिन शुक्रवार को क्या उपाय करना चाहिए? आज किसी पौधे के नीचे आटा और चीनी का दान कर दीजिएगा, डाल दीजिएगा, आपके लिए परम कल्याणकारी बन जाएगा। क्या नहीं करना है, आज किसी को सलाह नहीं देना है। शुभ रंग आपके लिए आज सफ़ेद, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। वृषभ राशि, कुछ मामलों में आज कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। पढ़ाई आज नहीं हो पाएगी। व्यापार बेहतरीन चलेगा, बिजनेस में कोई दिक्कत नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर के लिए आज एक परिवर्तन का समय है। सरकारी क्षेत्र में उन्नति की संभावनाएं बनती हैं। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। दाम्पत्य जीवन आपके लिए आज उठा पटक का कारक बनेगा। दाम्पत्य जीवन में कुछ न कुछ समस्या आएगी आज। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या, बैक की प्रॉब्लम और कुछ माइग्रेन की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि वृषभ है? आपकी राशि में तो चंद्रमा उच्च का होता है, लेकिन आज स्वग्रही है, लिहाजा आज एक चांदी का आभूषण पूरे दिन अपने पास रखिएगा। क्या नहीं करना है, आज किसी को सलाह नहीं देना है। शुभ रंग आज ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत पचास। मिथुन राशि, दिन मंगलकारी है, परेशानियों से बाहर निकलेंगे, पढ़ाई अच्छी करेंगे, व्यापार में दिक्कत आ सकती है, प्राइवेट सेक्टर के लिए अनुकूलता रहेगी, प्रमोशन के चांसेस हैं। सरकारी क्षेत्र में कुछ उलझन बढ़ सकती है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। कुछ परेशानियां आज पति पत्नी के साथ मिल करके दूर कर सकते हैं। लव लाइफ में कुछ समस्याएं आ सकती हैं, पेट की दिक्कत के कारण आज डेट पर जाना कैंसिल हो सकता है। स्वास्थ्य इश्यूज आज रहेंगे, हार्ट की प्रॉब्लम भी हो सकती है, ब्लड प्रेशर से संबंधित दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आज? मिथुन राशि वालों को आज किसी गौशाला में काले तिल का दान करना शुभ होगा। एक जनवरी के दिन क्या नहीं करना है, आज उधार नहीं देना है। शुभ रंग हरा, भाग्य प्रतिशत बासठ। कर्क राशि, दिन बहुत अच्छा है, मन बहुत प्रसन्नचित रहेगा, पॉजिटिव रहेगा, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार में कुछ बाधाएं आ सकती हैं, बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। प्राइवेट सेक्टर के लिए आज प्रमोशन के चांसेस है। सरकारी क्षेत्र में कुछ उलझन बढ़ सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर को आज एक्स्ट्रा प्रेशर पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, परेशानियों का अंत होगा। प्राइवेट सेक्टर में अगर आप हैं तो लव लाइफ में कुछ दिक्कत आ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या, पेट की दिक्कत पुष्य नक्षत्र के कारण। क्या उपाय करना चाहिए? अगर आपकी राशि कर्क है तो आज किसी ज़रूरतमंद को वस्त्र का दान करना बहुत शुभ होगा। क्या नहीं करना है, आज बड़बोलापन नहीं दिखाना है। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत बहत्तर। सिंह राशि, किसी मामले में पेट की दिक्कत परेशान करेगी, जिसके कारण पढ़ाई नहीं हो पाएगा एक जनवरी के दिन। व्यापार बहुत अच्छा चलेगा, विदेश से कुछ खुशखबरी मिलेगी। प्राइवेट सेक्टर के लिए अनुकूलता रहेगी, बैक की प्रॉब्लम से मुक्ति मिल जाएगी प्राइवेट सेक्टर में। सरकारी क्षेत्र में आज प्रमोशन के चांसेज हैं। गवर्नमेंट जॉब में अगर हैं तो आज एक्स्ट्रा कार्य बाहर भी आपको मिल सकता है। दाम्पत्य जीवन आपके लिए अच्छा रहेगा, अनुकूल रहेगा। पढ़ाई में है और शादी हो गई है तो तैयारी आज बहुत अच्छी करेंगे आप। सौहार्द बना रहेगा, सपोर्ट मिलेगा, किसी बाहरी व्यक्ति से बहुत अच्छा कुछ काम आज बन सकता है। दाम्पत्य जीवन में सब कुछ शुभता है। लव लाइफ ब्रेकअप हो सकता है, सावधान रहिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज कमर में दर्द, आंखों की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए? आज किसी ज़रूरतमंद को फल का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? दूसरों के मामले में आज टांग नहीं अड़ाना है। शुभ रंग आज के दिन काला, भाग्य प्रतिशत छाछठ। सिंह कन्या, कन्या राशि एक जनवरी, पढ़ाई अच्छी कर लेंगे, शिक्षा में कोई दिक्कत दोष नहीं आएगी। व्यापार में कुछ समस्याएं हो सकती हैं, व्यापारिक दृष्टिकोण से सावधान रहने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर के लिए लाभ के अवसर बनेंगे, प्रमोशन के चांसेस है। सरकारी क्षेत्र में रुका धन मिलेगा, मकान की चिंता दूर होगी। एक जनवरी 2021 दिन शुक्रवार। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, संतान संबंधी खुशखबरी मिलेगी। लव लाइफ में कुछ उलझन थी, बाधा थी, दूर हो जाएगी। कन्या राशि आज स्थिति बहुत पक्ष में है। स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन और स्किन की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए आज? किसी ज़रूरतमंद को आज दवा का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज ज़्यादा उछल कूद नहीं मचाना है। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। तुला राशि, रुके काम बन जाएंगे, पढ़ाई में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार जबरदस्त चलेगा, बिजनेस में आई बाधाएं दूर होंगी। प्राइवेट सेक्टर एक जनवरी नुकसान होते होते रह जाएगा। सरकारी क्षेत्र में कुछ उलझन थी, आज दूर हो जाएगी। आज दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, परेशानियों का अंत होगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या हो सकती है। आज लव लाइफ और शादीशुदा जीवन तुला राशि मिक्स करके बताऊं तो दाम्पत्य जीवन फिर भी बेटर रहेगा। लव लाइफ की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, कुछ चिंता, तनाव, परेशानी एकदम से बढ़ेगी। स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दीजिएगा। आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। तुला राशि एक जनवरी, उपाय क्या करना चाहिए? आज किसी ज़रूरतमंद को मेडिसिन का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? लंबी यात्रा पर ना जाइएगा। शुभ रंग आपके लिए आज सफ़ेद, भाग्य प्रतिशत पचपन। वृश्चिक राशि, मन खूब प्रसन्न रहेगा, पढ़ाई से एकदम मजबूती रहेगी, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। आज व्यापार में कुछ दिक्कतें हैं, बिजनेस बहुत अच्छा नहीं चलेगा, व्यापारिक दृष्टिकोण से कुछ तनाव बढ़ सकता है, लेकिन प्राइवेट सेक्टर में लाभ के अवसर बनेंगे। प्राइवेट सेक्टर में कुछ विशेष फायदा होगा। सरकारी क्षेत्र आपके लिए कुछ मुश्किल पैदा कर रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में आज तनाव बढ़ सकता है, बॉस के साथ विवाद हो सकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन में लाभ के अवसर बनेंगे। लव लाइफ में कुछ परेशानियां हैं, लव लाइफ को लेकर के हम आपको सजग करते हैं। लव लाइफ को लेकर आज थोड़ा सा थम जाइएगा। स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन, हार्ट की प्रॉब्लम और मधुमेह अर्थात शुगर बढ़ सकता है। प्रयोग क्या करना चाहिए एक जनवरी को आज वृश्चिक राशि वालों को गुड़ और काले तिल गौशाला में कहीं दान करिएगा। क्या नहीं करना है? बड़बोलापन नहीं दिखाना है। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत सिक्सटी, साठ। धनुराशि, दिनांक एक जनवरी, दिन शुक्रवार। पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में लाभ बहुत अच्छा लेंगे, टीचर्स प्रसन्न रहेंगे। व्यापार में कुछ दिक्कत बाधा आ सकती है, बिजनेस की स्थिति अच्छी नहीं है। प्राइवेट सेक्टर में कुछ तनाव बढ़ सकता है, प्राइवेट सेक्टर में आज विवाद हो सकता है। सरकारी क्षेत्र लाभ के अवसर पैदा करेगा, प्रमोशन के चांसेस हैं। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन आपके लिए परेशान कर रहा है। आज पति पत्नी के बीच कुछ पुराने विवाद बाहर आ सकते हैं। पति पत्नी को एक दूसरे के प्रति विश्वास बढ़ाना होगा। लव लाइफ आज ज़बरदस्त है, डेट पे जा सकते हैं, परेशानियों का अंत होगा, तमाम विवादों से बाहर निकलेंगे। स्वास्थ्य, धनुराशि, लीवर और किडनी, आँख की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि धनु है? एक जनवरी को आज शिवालय में जाकर शिवलिंग पर कुछ कच्चे दूध और शहद चढ़ा दीजिएगा। क्या नहीं करना है? क्रोध में कोई निर्णय नहीं लेना है। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन, फिफ्टी एट। मकर राशि, दिन बहुत अच्छा है, किसी तरह की दिक्कत नहीं है, परेशानियों से बाहर निकल रहे हैं। पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में आई बाधाएं दूर हो जाएंगी। व्यापार आपके लिए बहुत अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। व्यापारिक नुकसान से बाहर निकलेंगे। बिजनेस में कुछ पुरानी समस्याएं थीं वो दूर हो रही हैं। व्यापार में सब कुछ बहुत सकारात्मक भी हो सकता है। प्राइवेट सेक्टर, मकर राशि, आप पर लोगों का भरोसा बढ़ेगा, बॉस आपसे प्रसन्न रहेंगे। सरकारी क्षेत्र में दिक्कत है भैया, सरकारी क्षेत्र में बहुत कुछ बाधा एकदम से आ सकती है। दाम्पत्य जीवन आपके लिए अच्छा है, परेशानियों से बाहर निकल रहे हैं, दाम्पत्य जीवन में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर कुछ परेशान कर सकता था अगर आप मैरिड लाइफ में हैं और प्राइवेट जॉब करते हैं तो आपके लिए कुछ मुश्किलें हैं। सरकारी क्षेत्र फिर भी ठीक है। लव लाइफ में आते हैं। मकर राशि, एक जनवरी लव लाइफ, नए डेट पर जाना कैंसिल करिएगा, पुराने प्रेम को संभालने की कोशिश करिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज आंख और माइग्रेन की समस्या हो सकती है। बुखार दोपहर के बाद। एक जनवरी 2021 मकर राशि, क्या उपाय करें आज? चावल और दाल अलग-अलग बर्तन में लेके कच्चा किसी ज़रूरतमंद को दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? दूसरे से उलझना नहीं है। शुभ रंग आपके लिए आज के दिन भूरा, ब्राउन, भाग्य प्रतिशत पचास। कुंभ राशि, क्रोध में आकर के गलत निर्णय ले सकते हैं। स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दीजिएगा, पढ़ाई नहीं हो पाएगी। व्यापार बहुत अच्छा चलेगा। एक जनवरी 2021 दिन शुक्रवार। कुंभ राशि, प्राइवेट सेक्टर के लिए कुछ तनाव बढ़ सकता है। प्राइवेट सेक्टर में बहुत सजग रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए कुछ उलझन भरा है, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सावधान रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, किसी तरह की परेशानी नहीं आएगी, लेकिन लव लाइफ में तनाव बढ़ सकता है, लव लाइफ को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कुंभ राशि वालों को पीठ और बैक की प्रॉब्लम परेशान कर सकता है, कमर से संबंधित दिक्कत हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए? आज माँ दुर्गा के चरणों में एक लौंग रखिएगा। एक जनवरी से हर एक दिन अच्छा जाएगा। क्या नहीं करना है? कुंभ राशि वालों को एक जनवरी के दिन आज दूसरों से उलझना नहीं है। शुभ रंग आपके लिए आज काला, भाग्य प्रतिशत बहत्तर, सेवेंटी टू। मीन राशि एक जनवरी 2021, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में कोई रुकावट नहीं है। व्यापार आपके लिए परेशान कर सकता है, बिजनेस को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर बहुत अनुकूल है, तनाव से मुक्ति मिल रही है। सरकारी क्षेत्र में दिन अच्छा नहीं है, आज प्रमोशन रुक सकता है, धैर्य रखिएगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ बहुत क्वालिटी टाइम स्पेंड करेंगे। लव लाइफ बहुत अच्छी स्थिति में नहीं, लव लाइफ को लेकर के आज बहुत सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो मीन राशि वालों को आज हड्डियों की दिक्कत और पेट की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए आज? अगर आपकी राशि मीन है तो आज एक माला गायत्री मंत्र का जाप कर लीजिएगा। क्या नहीं करना है, आज सलाह मत दे दीजिए किसी को। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत पचपन, फिफ्टी फाइव। तो भैया एक जनवरी की एक बार फिर से शुभकामनाएं। बात कर लेते हैं तीन और चार जनवरी को हम चंडीगढ़ में रहेंगे। तीन और चार जनवरी को अगर आप चंडीगढ़ में मिलना चाहते हैं तो समय देर न करिएगा, चंडीगढ़ में मिलने का समय सुनिश्चित कर सकते हैं। बात करेंगे अब एक जनवरी 2021 की आज के भाग्याक्षर की। मेष, ब अक्षर, वृषभ, रा अक्षर, मिथुन, व अक्षर, कर्क, ह अक्षर, सिंह, द अक्षर, कन्या, र अक्षर, तुला, छ अक्षर, क्षत्रिय वाला छ, वृश्चिक, भ अक्षर, धनु, व अक्षर, मकर, प अक्षर, कुंभ, फ अक्षर, मीन, स अक्षर। ये आपके अपने शुभ भाग्य अक्षर सादे चौकोर कागज पर लिखकर अपने साथ रख लें, चौबीस घंटे एंजॉय करें। चलते चलते आज की सक्सेस की एक सफ़ेद पुष्प पूरे दिन अपने साथ रखिएगा और शाम को किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है, आज दूसरे के काम में बहुत ताक झांक ना करिएगा। देखिए एक जनवरी है, कुछ ख़ास तौर पर आप लोगों को हम सलाह देना यही चाहेंगे कि आज के दिन को बहुत शांति प्रियता के साथ सिर्फ आशीर्वाद लेने में बिताइएगा और हमें भी आशीर्वाद और प्यार जितना होगा देते रहिएगा। ग्यारह जनवरी से लेकर लगातार हम गोरखपुर, पटना, रांची, कलकत्ता और लखनऊ में रहेंगे, तो वहाँ पर अगर मिलना चाहते हैं तो समय ले लीजिएगा nine nine one zero two nine one eight five zero पर कॉल या व्हाट्सएप करके। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू हमें प्यार देने के लिए। चलते हैं और आप इस प्राकृतिक आनंद में अपने आप को डुबो के रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you, love you all. समुद्र का दर्शन कराते हैं चलते चलते, फिलहाल हमें अनुमति दीजिएगा। नमस्कार, टेक केयर, बाय बाय।
ये आनंद लीजिए आप लोग। और मैं ही समय कैमरे का ऑपरेटर भी हूँ। ये सफ़ेद पुष्प आज का हमारा देखिए सक्सेस की है और ये सफ़ेद पुष्प हम आपको दिखाते हैं। सुंदर सुंदर फूल यहाँ पे कैसे खिले हुए हैं। आनंद लीजिए इन फूलों के साथ। और मेरी तरफ से नववर्ष की बहुत सारी शुभकामनाएं। Wish you very very happy new year. Thank you so much मित्रों। Bye bye, take care.